हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों हम अपना मोशन चैप्टर पढ़ रहे थे, जिसमें हमने पिछली क्लास में क्या देखा था। पिछली दो तीन क्लासेस में हम बेसिकली न्यूमेरिकल्स हमने देखे थे, जो कि किस पर आधारित थे, त्वरण पे और औसत चाल और औसत वेग पर आधारित कुछ सवाल हमने देखे थे। अब इसी चैप्टर में हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अपना अगला टॉपिक डिस्कस करते हैं, जिसका नाम है गति का ग्राफीय निरूपण। ठीक है बच्चों, क्या नाम है टॉपिक का? गति का ग्राफीय निरूपण। ठीक है, इसमें क्या करेंगे हम, गति को ग्राफ की सहायता से समझने का प्रयास करेंगे कि गति को ग्राफ की सहायता से हम और कैसे समझ सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर बेसिकली हम दो तरह के ग्राफ पढ़ेंगे बच्चों। पहला है दूरी विस्थापन समय ग्राफ। दूरी को आप दूरी कह लीजिए या विस्थापन कह लीजिए, बात एक ही है। दूरी और विस्थापन में बस एक ही फ़र्क होता है, विस्थापन में दूरी के साथ साथ दिशा भी बताई जाती है और दूरी में बस परिमाण होता है। ठीक है बच्चों, या फिर संख्यात्मक मान होता है। तो एक तो पढ़ेंगे इसमें हम दूरी समय ग्राफ, दूसरा क्या पढ़ेंगे बच्चों, वेग और समय ग्राफ। कौन कौन से दो ग्राफ पढ़ेंगे, दूरी समय ग्राफ और वेग समय ग्राफ। ठीक है, दोनों ही ग्राफों में हम गति का कुछ कंसेप्ट को समझेंगे कि इन दोनों ग्राफ की सहायता से हम गति को और कैसे समझ सकते हैं, या और कुछ जो नई चीज़ें होंगी वो समझेंगे बच्चों। ठीक है, तो सबसे पहले हम अपना पहला ग्राफ लेते हैं जो कि है दूरी समय ग्राफ। ठीक है बच्चों, तो पहला अपना स्टार्ट करते हैं दूरी समय ग्राफ। ये हो गया हमारा दूरी समय ग्राफ। ठीक है बच्चों, आपके सामने दो तीन ग्राफ आपको दिख रहे होंगे। ठीक है, इनको वन बाय वन लेते हैं और समझते हैं। पहला ग्राफ है ये। ठीक है बच्चों, इसको देखकर घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ बच्चों क्या क्या कैसे कैसे लिखा हुआ है। ठीक है बच्चों, तो देखिए ये जो आपको नीचे लाइन लिखी हुई दिख रही है, एकदम सीधी पड़ी हुई लाइन, और ये इस तरह से, यानी कि इस तरह से बना हुआ है ये, ऐसे है ना बच्चों, ऐसे ही तो बना हुआ है। तो ये जो नीचे वाली लाइन है जो ऐसे लेटी हुई है, इसको तो हम कहते हैं एक्स एक्सिस। क्या कहते हैं बच्चों, एक्स एक्सिस। ठीक है, और ये जो सीधी लाइन है इसको हम कहते हैं वाई एक्सिस। ठीक है बच्चों, क्या कहते हैं, वाई एक्सिस। समझ रहे हैं सब लोग? जो सीधी पड़ी हुई लाइन है उसे कहते हैं एक्स एक्सिस, और जो ऊपर खड़ी हुई लाइन है इसको कहते हैं वाई एक्सिस। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? ठीक है, जब भी हम दूरी समय ग्राफ की बात करेंगे तो हमेशा एक्स एक्सिस पे हम क्या लेंगे, समय को लेंगे। किसको लेंगे बच्चों, समय को लेंगे। समय को हम किससे प्रदर्शित करते हैं, टी से। ठीक है, और टी को काय में ले रहे हैं हम, सेकंड में ले रहे हैं। ठीक है, काय में भी ले लीजिए आप, लेकिन सेकंड में लेना सही है क्योंकि हम हमने एसआई मात्रक की बात की थी जहाँ पर हम समय को सेकंड में लिखते हैं। ठीक है बच्चों, क्या कहा मैंने, एक्स एक्सिस पे हम क्या लेंगे, समय को लेंगे, और समय के समय को लेने के लिए मैंने टी से प्रदर्शित कर दिया समय को। ठीक है, और वाई एक्सिस पे हम लेंगे दूरी को। किसको लेंगे बच्चों, दूरी को। ठीक है, दूरी को हम प्रदर्शित करते हैं एस से। ठीक है बच्चों, एस है ये।
दूरी को किससे प्रदर्शित करते हैं? एस से। और दूरी को मैंने लिया है मीटर में, इसलिए मैंने एम लिखा है इसके आगे। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम? क्या किया बच्चों मैंने, हम देख रहे हैं दूरी समय ग्राफ। क्या देख रहे हैं? दूरी समय ग्राफ। ठीक है, तो समय को ले लिया मैंने एक्स एक्सिस पे और दूरी को ले लिया मैंने वाई एक्सिस पे। ठीक है, अब ये हमारा ग्राफ हो गया। जो हमारा ग्राफ बनेगा वो इन दोनों के इस एरिया के अंदर बनेगा, पूरे के अंदर, इन दोनों के बीच जो एरिया है इसके अंदर। ठीक है, ग्राफ हमारा बना बना कैसा दिखाई दे रहा है हमें? एक सीधी लाइन। ठीक है, कैसी दे रही है हमें? एक सीधी लाइन दिखाई दे रही है। ठीक है बच्चों, तो इसको कहते हैं स्लोप। इसके बीच में जो ग्राफ बनता है उसको क्या कहते हैं बच्चों? स्लोप। ठीक है, तो ये जो स्लोप होता है ये देता है हमें वेलोसिटी। क्या देता है बच्चों? वेलोसिटी। इसलिए मैंने इस ग्राफ के ऊपर लिखा है नाम v। ठीक है, एक बार फिर से मैं आपको बताता हूँ, ध्यान दीजिएगा और दिमाग में इसको बैठाने की कोशिश कीजिएगा। हम पढ़ रहे हैं दूरी समय ग्राफ, जहाँ पर एक्स एक्सिस पे मैंने लिया समय को, जिसको मैंने टी से प्रदर्शित किया, वाई एक्सिस पे लिया मैंने दूरी को, जिसे मैंने एस से प्रदर्शित किया, और इसके बीच जो स्लोप बना है वो स्लोप हमें देता है वेलोसिटी। ठीक है बच्चों, क्या देता है हमें? वेलोसिटी। ठीक है, यहाँ बात क्लियर हो गई। ठीक है, तो ये है हमारा दूरी समय ग्राफ। ठीक है, अब आपको दो तीन तरह के ग्राफ दिख रहे होंगे ये। ठीक है भाई, क्योंकि यहाँ पर भी हमने समय को लिया है, क्योंकि दूरी तीनों के तीनों ये क्या है बच्चों, दूरी समय ग्राफ ही है, लेकिन आपको अंदर का जो इनका स्लोप है, ये वाला स्लोप, ये स्लोप, भाई यहाँ तो आपको सब कुछ सेम ही दिख रहा है। यहाँ टी है एक्स एक्सिस पे, यहाँ वाई एक्सिस पे ऐसे, यहाँ टी, यहाँ एस, यहाँ टी, यहाँ एस, बस अं-, अंतर क्या दिख रहा है आपको, ये स्लोप अलग है, यहाँ सीधी लाइन है, यहाँ ये कुछ ऐसे कर्व करके जा रहा है, यहाँ कुछ इस तरह से जा रहा है सीधी लाइन में। ठीक है, तो बस इतना अंतर आपको दिख रहा है। ठीक है, तो यही अंतर हमें समझना है इसमें। ठीक है कि ये क्या क्या है। तो बच्चों जब भी आपको इस तरह का कोई ग्राफ दिखे जाता हुआ, ठीक है, इस तरह का कोई ग्राफ कि वो इसको क्या कहते हैं बच्चों, मूल बिंदु कहते हैं। क्या कहते हैं यहाँ पे जहाँ बिल्कुल ये ओ लिखा है मैंने, इसको क्या कहते हैं, मूल बिंदु। मूल बिंदु। जब भी कोई आपको ऐसा ग्राफ मिले जो मूल बिंदु से ऐसे ऊपर को जाए, तब उस ग्राफ को हम क्या कहते हैं बच्चों, यूनिफॉर्म स्पीड या फिर एक समान गति। क्या कहते हैं, एक समान गति। और जहां आपको इस तरह से कोई जाता हुआ दिखे, या तो इस तरह से या इस तरह से भी जा सकता है। ठीक है, तो क्या कहते हैं इसको, असमान गति। क्या कहते हैं बच्चों, असमान गति। ठीक है, और यदि कोई आपको इस तरह का कोई ग्राफ मिले उसको कहते हैं हम रेस्ट। ठीक है, और हिंदी में कहते हैं इसको विराम अवस्था। ठीक है, अब इनको समझते हैं ये बेसिकली है क्या। ठीक है, इसके लिए सबसे पहले हम इसकी एक परिभाषा को पढ़ते हैं। पहला हमने क्या पढ़ा, ग्राफ एक समान गति को। ठीक है, तो एक समान गति की सबसे पहले हम देखते हैं कि एक, एक समान गति होती कैसे है, और जब आप इस एक समान गति को पढ़ लेंगे तभी आपको ये समझ जाएंगे कि ये ग्राफ ऐसा क्यों आया, इसका जो स्लोप है ये ऐसा क्यों आया। ठीक है, तो पढ़ते हैं इसकी परिभाषा को।
क्या है बच्चों एक समान गति की परिभाषा? देखिए, यदि कोई वस्तु, यदि यदि कोई वस्तु एक समान समय अंतराल में एक समान दूरी तय करती है तो ऐसी गति क्या कहलाती है? एक समान गति कहलाती है। एक बार फिर से पढ़ते हैं, यदि कोई वस्तु, यदि यदि कोई वस्तु एक समान समय अंतराल में एक समान दूरी तय करती है तो ऐसी गति एक समान गति कहलाती है। अब इसको समझते हैं भाई क्या है ये। अब देखिए, कहने का मतलब क्या है, समय का जो अंतर है वो समान होना चाहिए, ठीक है, और उसी अंतर में जो वो दूरी तय करे वो समान दूरी हो। कैसे? अब देखिए, यहाँ मैंने मान लीजिए पाँच बजे हैं, ठीक है, पाँच बजे है वो घर पर है, ठीक है, पाँच बजे कोई इंसान है अपने घर पर है, यानी कि वो ज़ीरो होगी, उसकी उसने डिस्टेंस कितनी ट्रेवल करी, ज़ीरो है मतलब, ठीक है भाई, वो कहीं चला थोड़ी है, पाँच बजे वो घर है, ठीक है। अब यहाँ से वो चलना शुरू करेगा, हम यहाँ से समय बढ़ाएंगे और उसको चलाएंगे। अब मैंने पाँच से बजा दिए पाँच दस, तो उसने जीरो से कितनी दूरी तय कर ली, मान लीजिए बीस मीटर तय कर ली। कितनी तय कर ली बच्चों दूरी उसने? बीस मीटर। अब पाँच दस से पाँच बीस हुए तो कितनी दूरी तय कर ली? चालीस मीटर, ठीक है। पाँच बीस से पाँच तीस हुए, कितनी दूरी तय कर ली? साठ मीटर। अब आप एक बात ऑब्जर्व करिए, पाँच जब पाँच बजे थे और पाँच दस हुए तो समय का अंतर कितना हुआ? दस मिनट बढ़े। कितने बढ़े बच्चों? दस मिनट बढ़े। भाई पाँच और पाँच दस कितने मिनट बढ़े? दस मिनट, यानी दस मिनट का अंतर है। समय का अंतर कितना है बच्चों? दस मिनट है। और दूरी का अंतर कितना है? कितनी दूरी तय करी? बीस। बीस ही तो दूरी तय करी बच्चों, यहाँ से यहाँ तक। अब यहाँ देखिए, यहाँ पाँच दस है, यहाँ पाँच बीस है, तो समय का अंतर कितना है? दस। कितना है बच्चों समय का अंतर? दस। भाई यहाँ पे पाँच दस है, यहाँ पाँच बीस है, तो कितना बड़ा? दस। तो समय का अंतर दस ही तो है। और दूरी का अंतर कितना है? पहले यहाँ बीस था, अब पाँच दस पे तो बीस किलोमीटर चल चुका था, बीस मीटर। अब पाँच बीस तक कितना चल गया वो? चालीस मीटर। तो कितनी दूरी तय करी इसमें? बीस मीटर। तो क्या देख रहे हैं, यहाँ भी दस का अंतर है और कितनी दूरी तय करी? बीस दूरी तय करी। तो क्या देख रहे हैं आप यहाँ पे कि समान समय अंतराल में समान दूरी तय कर रहा है, यानी दस का अंतर है बीस दूरी तय करी, दस का अंतर है बीस दूरी तय करी, दस का अंतर है समय में और बीस दूरी तय करी। समझ रहे हैं बच्चों? तो ये है एक समान गति। क्या है? यदि कोई वस्तु एक समान समय अंतराल में एक समान दूरी तय कर रही है, ठीक है। तो ये हमने अपना एक बेसिक एग्जाम्पल लेके समझा कि कैसे एक समान अंतराल में कैसे एक समान दूरी ये तय कर रहा है। कैसे बच्चों? समान समय अंतराल चल रहा है और समान ही दूरी तय किए जा रहा है, ठीक है। समझ रहे हैं आप? बहुत सिंपल है, कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एक समान गति। अब क्या है हमारा असमान गति, ठीक है। असमान गति क्या है? बिल्कुल इसका उल्टा है। किसका? एक समान गति का। क्या है? यदि कोई वस्तु एक समान समय अंतराल में एक समान दूरी तय ना करे तो ऐसी गति क्या कहलाती है? असमान गति कहलाती है। यदि कोई वस्तु एक समान समय अंतराल में एक समान दूरी तय ना करे तो वो असमान गति कहलाती है। कैसे भाई? यहाँ पे पाँच पाँच बजे थे, फिर पाँच दस हुए, फिर पाँच बीस हुए, फिर पाँच तीस हुए, ठीक है। हम माना पाँच बजे तो वो जीरो पे था, तो भाई हमने मान लिया जीरो पे था। अब वो उसमें बीस चला, ठीक है। अब समय का अंतराल तो दस ही था, मान लीजिए यहाँ पे चल दिया वो साठ किलोमीटर, ठीक है, चालीस में चल के साठ चल गया, तो समय तो बच्चों क्या हो गया, दूरी का अंतर बिगड़ गया। अब वो समान दूरी तय नहीं कर रहा, पहले तो बीस का अंतर आ रहा था, अब कितने का आ गया, चालीस का आ जाएगा। समझ रहे हैं आप? चलो मैं आपको करके दिखाता हूँ कैसे। भाई मान लिया पाँच बजे थे, हमने कहा पाँच बजे, फिर पाँच दस हुए, नीचे ही समझते हैं जहाँ ये लिखा है, पाँच बजे थे, ठीक है, अब पाँच दस बज गए, फिर पाँच बीस हुए, ठीक है। अब माना यहाँ पे ज़ीरो पे था, वो घर पर है पाँच बजे, अब वो गया बीस चला, फिर चला वो साठ। अब देखो समय का अंतर यहाँ पे कितना है, दस का है, क्योंकि दस बढ़ा, ठीक है, दस का अंतर है, और यहाँ से यहाँ तक समय का अंतर कितना है, दस है। पाँच दस से पाँच बीस के बीच बच्चों समय का अंतर दस ही तो होगा, ठीक है। अब जब इस इस अंतर पे तो वो चला बीस, जीरो से बीस चला तो बीस चला, ठीक है। अब अंतर तो समान है समय का दस, लेकिन अब दूरी का अंतर कितना है, साठ में से बीस गई चालीस, अब बीस नहीं है बच्चों, कितना हो गया चालीस, ठीक है, तो अंतर हमारा बिगड़ गया, तो इसी को हम कहते हैं असमान गति, ठीक है। अब विरामावस्था को भी समझ लेते हैं, हाथ के हाथ की विरामावस्था क्या है, जब कोई वस्तु समय के सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं करती, ठीक है, यानी कि समय गुजरता जाए पर वो वस्तु वहीं की वहीं रहे, समय तो बढ़ता जाए, क्योंकि भाई समय को तो हम रोक नहीं सकते, समय तो बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है, लेकिन वो वस्तु वहीं की वहीं है, तो ऐसी स्थिति को हम क्या कहते हैं बच्चों, विराम अवस्था कहते हैं, और इंग्लिश में इसको रेस्ट कहते हैं, ठीक है, समझ गए आप लोग, ठीक है। एक समान गति हमने किसे कहा, एक समान समय अंतराल में एक समान दूरी तय करना, और असमान गति हमने असमान गति किसे कहा, एक समान गति का ठीक उल्टा। और विराम अवस्था जब समय बढ़ता जाए और वस्तु वहीं की वहीं रहे तो इसको हम क्या कहते हैं, विराम अवस्था कहते हैं, ठीक है। फिर से अपने ग्राफ पे पहुंचते हैं और अब इन्हें फिर से समझने का समझते हैं, ठीक है, क्योंकि अब हमें पता चल गया कि एक समान गति क्या है और ये चीज़ें क्या हैं, इनकी टर्म हम समझ गए। अब देखो बच्चों, तो ये था किसका ग्राफ, एक समान गति का ग्राफ, ठीक है। अब देखते हैं ये ग्राफ ऐसे कैसे आया। अब देखो बच्चों, भाई ये तो हम बेसिकली समझ गए कि एक समान समय अंतराल में एक समान दूरी तय करता है, ठीक है, बस यही है, और इसका ये ग्राफ है, ठीक है, ये हो गया हमारा। अब बच्चों क्या होता है, मैंने आपको क्या बताया, जो समय और दूरी का जो वो होता है स्लोप, वो हमें क्या देता है, वेलोसिटी, ठीक है। तो हम आगे कुछ ऐसे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे जो हमें ग्राफ पे बेस होंगे, कैसे, किस पे किस पर बेस्ड होंगे, ग्राफ पे। उन ग्राफ में हमें दूरी विस्थापन का कोई, सॉरी, दूरी और समय का कोई ग्राफ दे देगा और हमसे वेलोसिटी कैलकुलेट कराएगा वो। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है बच्चों, वेलोसिटी निकालने का formula S two minus S one T two minus divided by T two minus T one. अब आप सोच रहे होंगे ये कैसे आया। अब बच्चों क्या होगा, आपसे ये कैसे करेगा, मान लीजिए यहाँ से कोई दो बिंदु दे देगा आपको, ऐसे कि भैया हमें वेलोसिटी निकाल के दिखाओ। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक नीचे एक लंब, लंबवत लाइन डालेंगे, यहाँ से लंबवत लाइन डालेंगे, ठीक है। भाई ये हमें समय का ही तो ग्राफ है, वो सॉरी समय की तो लाइन है, ठीक है। इसको हम कह रहे हैं, इसको हमने कह दिया टी वन टाइम, इसको हमने कह दिया टी टू टाइम, ठीक है। अब यहाँ पे खींचिए लाइन, तो अब इधर भी खींचिए, बिल्कुल इसके लंबवत, बिल्कुल इसके लंबवत, ठीक है। इसको मान लिया भाई ये दूरी है एस है, दूरी को एस कहते हैं, इसको मान लिया मैंने एस वन, इसको मान लिया मैंने एस टू, ठीक है। हमें पता है, हमने जब वेलोसिटी पढ़ी थी तो बच्चों हमने क्या कहा था, विस्थाप, याद करिए विस्थापन जो हमने वो पढ़ा था, वेग को पढ़ा था, वेलोसिटी को पढ़ा था, हमने क्या बताया था उसका फॉर्मूला, वेलोसिटी क्या होती है बच्चों, विस्थापन परिवर्तन की दर को हम क्या कह रहे थे, विस्थापन परिवर्तन की दर को वेग कह रहे थे, विस्थापन परिवर्तन यानी एस अपॉन टी, विस्थापन बटे समय, ठीक है। तो यहाँ पर भी तो विस्थापन बटे, बटे समय ही है, लेकिन विस्थापन का हमें यहाँ अंतर लेना है, ठीक है, क्योंकि हम ग्राफ की बात कर रहे हैं। तो क्या हो जाएगा, एस टू, यहाँ कोई वैल्यू होगी, यहाँ कोई वैल्यू होगी, तो पहले बड़ी वाली वैल्यू रखेंगे फिर छोटी वाली रखेंगे और डिवाइडेड बाय समय की बड़ी वैल्यू समय की, तो इस तरह से वेलोसिटी आ जाएगी। नहीं समझ में आया कोई दिक्कत नहीं है, जब हम क्वेश्चन इसके प्रैक्टिस करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। फिलहाल मैंने आपको एक बेसिक बता दिया। तो ये होता है हमारा एक समान गति का ग्राफ। इसमें क्या होता है बच्चों, एक समान समय अंतराल में वस्तु जो है समान दूरी तय करती है, ठीक है। और ये क्या होता है, असमान गति का ग्राफ। इसमें क्या होता है, क्या होता है बच्चों, एक समान, एक समान समय अंतराल में समान दूरी तय नहीं करी जाती है, ठीक है, उसका उल्टा होता है, ठीक है, समझ रहे हैं आप। चलिए अब बच्चों एक बात ध्यान रखिएगा, समय कैसे बढ़ेगा, ग्राफ की सहायता से आपको देख के आपको कैसे पता चलेगा समय बढ़ रहा है। भाई यहाँ पे मान लीजिए ज़ीरो समय है, फिर यहाँ से बढ़ेगा ऐसे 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 ऐसे, मतलब इस तरह से बढ़ता हुआ जाएगा समय ऐसे। और विस्थापन के ग्राफ में कैसे बढ़ता जाएगा, दूरी इस तरह से ऊपर बढ़ती चली जाएगी, या जीरो है, वन टू थ्री या ट्वेंटी एट्टी नाइन्टी, ठीक है, तो ऊपर की साइड बढ़ती चली जाएगी और ये इस साइड बढ़ती चली जाएगी, ठीक है, समझ रहे हैं आप। वैसे ही सेम यहाँ पर होगा। अब इस रेस्ट वाले ग्राफ को समझते हैं भाई, इसमें क्या है। अब बच्चों देखो, यहाँ पर मान लीजिए उसका कोई विस्थापन होगा, उसने कुछ दूरी तय करी होगी, मान लीजिए यहाँ पे कुछ भी वैल्यू होगी, कित-, कितना भी उसने विस्थापन ट्रेवल करा होगा। अब देखिए यहाँ पे समय के समय तो बढ़ता जा रहा है भैया, ये समय के साथ ही तो बढ़ रहा है, ये ये समय ही तो बताता है जब इधर बढ़ता चला जाता है, तो ग्राफ हमारा इधर ही तो बढ़ता चला जा रहा है, तो समय तो बढ़ रहा है, समय तो बढ़ रहा है, लेकिन ये तो यहीं का यहीं है। अगर ये भी ऊपर की साइड बढ़ता चला जाता, जैसे यहाँ पे बढ़ रहा है, ठीक है भाई, समय के साथ इस बिंदु पे, इस अब इस बिंदु पे देखिए आप, कोई वस्तु मान लीजिए यहाँ पर है, तो इस समय पे इसने इतनी दूरी तय करी, यानी टी वन समय पे एस वन दूरी तय करी। अब वस्तु कहाँ पहुँच गई, यहाँ पे पहुँच गई। अब वस्तु ने टी टू समय पे एस टू दूरी तय करी, ठीक है, यानी कि वस्तु मतलब क्या कर रही है, वस्तु समय के साथ उसमें दूरी ट्रेवल करती जा रही है। ठीक है, भाई टी वन समय पे वस्तु एस वन दूरी तय करी, अब वस्तु यहाँ पहुँच गई, अब टी टू समय पे कितनी दूरी तय करी, एस टू। ऐसी अगली बार जब यहाँ होगी तो कुछ समय पे कुछ दूरी तय करेगी। ठीक है, ऐसी यहाँ पर हो रहा है। लेकिन बच्चों यहाँ क्या हो रहा है, वस्तु यहीं की यहीं है और समय बढ़ता जा रहा है और दूरी में कोई परिवर्तन नहीं है, यानी कि वहीं की वहीं है वस्तु। तो इसको हम क्या कह रहे हैं, विराम की अवस्था कह रहे हैं। ठीक है बच्चों, कोई प्रॉब्लम किसी को? बेसिकली ये यही है। ठीक है, इसमें बेसिकली यही कंसेप्ट था, एक समान गति का, असमान गति का और विराम का। ठीक है, अगली क्लास में हम देखेंगे वेग और समय ग्राफ को। ठीक है, उसको समझेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारे दो टॉपिक इसमें बचते हैं, गति के समीकरण और संवेग संरक्षण का नियम, और उसके बाद कुछ न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करेंगे बच्चों। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, अगली क्लास में मिलेंगे अपने इस वाले ग्राफ को लेके। ठीक है, इसको समझेंगे अच्छे से। Thank you, take care.